हेलो दोस्तों, आज हम स्टार्ट कर रहे हैं SSC CHSL 2020 का पेपर है जो 16/4/2021 को हुआ था। और कौन सा SHIFT है? मॉर्निंग का SHIFT है, फर्स्ट SHIFT है, ठीक है ना भैया। फर्स्ट SHIFT के बारे में हम डिस्कस कर रहे हैं और इसमें कौन सा सेशन होगा? REASONING का, ठीक है। जैसा कि आपको थंबनेल में दिख रहा होगा, REASONING को हम डिस्कस करेंगे। आज भाई, पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है? क्या कह रहा है कि भाई जो फोर है इसमें से, ठीक है, वो सेम है, ठीक है, एक डिफरेंट है, चार, चार में से तीन सेम है और एक डिफरेंट है, ठीक है भाई। इसमें कह रहा है यही क्वेश्चन, ठीक है। तो सबसे पहले देखिएगा भाई, इसमें क्या है, ये किसका अगर देखा जाएगा तो ये है इक्कीस सत्तानवे, ये किसका होगा? तीन का क्यूब दिख रहा है, तेरह का क्यूब दिख रहा है, सॉरी तेरह का क्यूब दिख रहा है। ये कितने का है? ग्यारह का क्यूब दिख रहा है। ये किसका है? फोर, फोर है लास्ट में, तो इसका हो जाएगा फोर्टीन, ठीक है ना। तो ये किसका क्यूब है? ये किसी का क्यूब नहीं है, इसलिए हमारा सबसे डिफरेंट आंसर, सबसे डिफरेंट इनमें से कौन सा है मेरे भाई मेरे दोस्त? पहला वाला ऑप्शन। बात क्लियर हो रही है तो बताइएगा, ठीक है। आगे आ जाएं। अब क्या कह रहा है, दो अंकों वाली एक संख्या है, दो अंकों वाली एक संख्या है, दोनों अंकों का योग कितना दे रखा है? तेरह दे रखा है भाई। दो अंकों वाली कितनी संख्या है? एक संख्या है। तो भाई दो अंकों वाली होगी तो उसमें इकाई और दहाई होंगी, है ना, इकाई और दहाई होगी, टेंस और वंस होंगी, प्लेसेस की वैल्यू होंगी। तो दोनों को परस्पर प्रतिस्थापित करने पर, मतलब इंटरचेंज कर दिया जाता है उनके प्लेसेस को, ठीक है। दहाई को इकाई, इकाई को दहाई में परिवर्तित कर दिया जाता है, तो मूल्य संख्या से कितनी कम हो जाती है? कितनी कम हो जाती है? सत्ताईस कम हो जाती है। तो मूल संख्या ज्ञात कीजिए। सबसे पहले देखिएगा भाई, बहुत बेहतरीन प्रश्न है। और इस प्रश्न में सबसे पहले मैंने मान लिया कि भाई दहाई जो है, दहाई और इकाई, इकाई को मान लिया हमने, इकाई अंक को, इकाई को मान लिया हमने x, ठीक है, और दहाई को मान लिया वाई। अब देखिएगा भाई, किसी संख्या को बनाना है, जैसे पच्चीस है तो ये क्या है, इकाई है, वंस है, तो पाँच गुणा एक कितना होता है, पाँच होगा। और दहाई मतलब दस से मल्टीप्लाई, दो गुना दस कितना हो जाएगा, बीस। ये बात आप ध्यान रखेंगे और इनका सम होगा जब, तब जाके क्या होगा, पच्चीस होगा। यहाँ तक बात क्लियर हो रही है आपको? अगर ये बात आपको समझ में आ रही है तो हम इस प्रश्न को कर रहे हैं, ठीक है, इसी के तर्ज पे होगा ये। तो संख्या क्या बनेगी, अगर दहाई है और इकाई है, संख्या क्या बनेगी, संख्या। तो सबसे पहले यही मूल्य संख्या होगी, ठीक है। अब देखिएगा भाई, इकाई कितनी है, इकाई, इकाई प्लस दहाई, तो दहाई को कितने से, दस से मल्टीप्लाई कर देंगे, दहाई को दस से मल्टीप्लाई करेंगे, दहाई क्या है, वाई है, और इकाई को एक से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये कितना हो गया, दस वाई प्लस एक्स, ये संख्या हो गई, ये मूल संख्या होगी। कौन सी संख्या है, मूल संख्या। अब देखिएगा भाई, मूल संख्या के बाद अब इसको इंटरचेंज कर दिया जाता है, प्रतिस्थापित कर दो, प्रतिस्थापित चेंज करने के बाद चेंज कर दो, प्लेस इंटरचेंज, इंटरचेंज करने पे, इंटरचेंज कर रहा हूँ मैं, इंटरचेंज करने पे क्या हो जाएगा कि जो दस वाई था वो दस एक्स हो जाएगा और ये वाई हो जाएगा। अब क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन में इस बात को, इस वाले क्वेश्चन को बहुत तसल्ली से मैं करवा रहा हूँ, ध्यान से देखिएगा भाई। इंटरचेंज करने के बाद संख्या क्या हुई, दस एक्स प्लस वाई। यहाँ तक बात क्लियर हो रही है तो बताइएगा भाई। <clears throat> अब क्वेश्चन में क्या कह रहा है, दोनों संख्या का सम कितना है, दोनों संख्याओं का सम कितना है, एक चीज है, दोनों संख्याओं का योग कितना दे रखा है, x plus y equals to कितना है, तेरह। ये पहली इक्वेशन है, ठीक है। ये फुल डिटेल में मैं सोल्व कर रहा हूँ, शॉर्टकट आप बना सकते हैं, अगर कॉम्पिटिटिव के स्टूडेंट होंगे तो आपको बिल्कुल भी शॉर्ट, बिल्कुल शॉर्टकट आता होगा। मैं लेकिन REASONING करवा रहा हूँ तो मैं शॉर्टकट नहीं बताऊंगा, क्योंकि आधे को समझ में आएगा आधे को नहीं आएगा। तो अब क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि भाई अगर दोनों को परस्पर स्थापित प्रतिस्थापित कर दिया जाता है अंकों को, तो क्या है, सत्ता मूल संख्या से कितनी कम हो रही है, मूल संख्या से सत्ताईस कम हो रही है। अब देखो भाई, ये है टेन वाई प्लस एक्स और ये ये थी संख्या जो प्रतिस्थापित करने के बाद है, और मूल संख्या से कितनी कम आ रही है, मूल संख्या से इतनी कम आ रही है, मूल संख्या से कितनी कम आ रही है, मूल संख्या से इतनी। अब एक बात बताइएगा, मूल संख्या आप दहाई को भी मान सकते हैं, इकाई को भी मान सकते हैं, किसी को मान सकते हैं, है ना, इकाई और दहाई को, ठीक है। मूल संख्या, मूल संख्या से कितनी है, सत्ताईस कम है। जस्ट इरेज करना चाहता हूँ मैं इसको, और यहाँ से यहाँ पे लगाऊंगा माइनस सत्ताईस इक्वल्स टू ज़ीरो। अब देखिएगा भाई, टेन वाई और प्लस ये है सत्ताईस, सत्ताईस रख दिया हमने, और ये टेन वाई टेन एक्स वाई। अब एक साइड में शिफ्ट कर दो और इसको सत्ताईस को इधर फेंक दो भाई, टेन वाई एक्स इधर माइनस टेन एक्स, ये कितना है, ये है भाई साहब आपका माइनस होगा, माइनस ही होगा, इक्वल्स टू सत्ताईस। सबको हमने चेंज करा। अब यहाँ पे हो गया भाई वाई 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 कितना हो गया नौ वाई, और ये कितना हो गया एक्स एक्स माइनस नौ एक्स इक्वल्स टू सत्ताईस। अब देखो भाई नाइन को कॉमन ले लिया हमने, वाई एक्स सत्ताईस और x y equals to what तीन हो जाएगा। ठीक है, बात क्लियर हो। अगर मैं इसको ऐसे लिखना चाहूँ तो ऐसे लिख सकता हूँ तीन। अब देखिएगा भाई सेकंड, फर्स्ट और सेकंड को सॉल्व कर दो भाई। फर्स्ट और सेकंड को हमने क्या कर दिया ना है, सॉल्व कर देना है। ये कैंसिल आउट हो गया, ये टू एक्स, ये सोलह, सोलह होगा, सोलह का आठ होगा, सॉरी वाई है, वाई, वाई का आठ होगा, वाई का कितना होगा आठ होगा, और एक्स आठ में पुट कर दो तो कितना हो जाएगा, एक्स की वैल्यू आठ यहाँ पे आ गया तो आठ उस साइड में माइनस जाके कितना हो जाएगा पाँच हो जाएगा। तो भाई संख्या क्या बनेगी, मूल संख्या क्या होगी, मूल संख्या होगी पचासी। कितनी होगी पचासी, कैसे हुआ, इसमें पुट कर दो पचासी हो जाएगा, इसमें पुट कर दो, देखो भाई इस वाले में पुट कर दिया हमने तो ये हो गया दस गुना आठ प्लस पाँच, ठीक, अस्सी प्लस पाँच पचासी। ये ठीक है, बात समझ में आ गई, बहुत डिटेल में कराया, समझ में आ गया होगा। आ जाओ भाई, अब त्रिभुजों की संख्या निकालनी है तो भाई नॉर्मली देख लो, सबसे पहले एक और दो तीन हो गए, एक दो तीन चार, चार देन चार कितना हो गया, चार चार आठ और एक ग्यारह, आठ, सॉरी चार चार हो गए ना, एक वेट लिख तो मैं कुछ हो रहा हूँ, देखो भाई ये तीन है, ये आठ है, ये आठ है, कितना हो गया आठ आठ सोलह, सोलह और उन्नीस, उन्नीस होगा। अब देखिएगा भाई इसको सबसे पहले एक ये वाला होगा, एक देन दो देन तीन।
देन चार। देखो भाई प्लस चार हो गया कितना, twenty three, twenty three number of triangles हो गए। नंबर ऑफ ट्रायंगल ट्वेंटी थ्री है तो कौन सा है, तेईस। अगले वाले पास जाओ भाई। अब देखो भाई, उस विकल्प का चयन कीजिए जिसमें शब्द एक दूसरे से ठीक उस तरह संबंधित है जिस प्रकार दिए गए शब्द के युग्म के एक दूसरे से संबंधित हैं। यहाँ तक बात क्लियर हो गई हो तो बताओ भाई, यहाँ तक यही बात कह रहा है। तो अब देखो भाई, अकाल है, अकाल, अकाल का मतलब क्या है, सूखा। अकाल किससे हो रहा है, सूखा, सूखे से अकाल हो रहा है। तो अब परीक्षा डिग्री से नहीं, विपत्ति की बात हो रही है, मंदिर भक्ति से नहीं, युद्ध जीतने से नहीं, हार भी जाते हैं। तो ये क्या है भाई, तबाही किससे आती है, तूफान से आती है। तबाही किससे आती है, तूफान से। तबाही किससे आती है, तूफान से। ठीक है, ये बात क्लियर हो गई है और बिना कुछ ज़्यादा इसमें टाल मटोल किए ही ये समझ में आ जाना चाहिए था आपको। ठीक है, ये सारे ऑप्शन क्या हो गए, एलिमिनेट हो गए। ये सारे ऑप्शन क्या हो गए, एलिमिनेट हो गए। सिर्फ आपका पास में यही ऑप्शन पहला तो है। अगले वाले पास हो गई। ये भी बेहतरीन है प्रश्न, बहुत बेहतरीन प्रश्न में से एक है और आप पहले खुद ट्राई कीजिएगा और फिर मैं बताऊं इसको। तो देखो बेहतरीन में से क्या है कि भाई इसको सबसे पहले ऐसे लिख दिया हमने और डोमिसाइल है, डोसा, डोसिल है, डोसिल सॉरी डोसिल है। अब इसको क्या करना है, अल्फ़ाबेटिकली लगा दो। सबसे पहले क्या आ रहा है, सी आ रहा है, देन डी आ रहा है अल्फ़ाबेटिकली, देन ई आएगा, देन आई आएगा, देन एल आएगा, देन ओ आएगा। ठीक है, बात क्लियर हो गई। और इसी के बाद लेबर का आएगा, लेबर का, इसी के बाद लेबर का आएगा। लेबर के लिए भाई ए है, इसके बाद ए है, देन बी है, देन एल हो, लेबर में एल होगा, ए होगा, बी होगा, एल होगा, देन ओ होगा, एल के बाद एल के बाद ओ होगा, देन आर होगा, देन यू होगा। यहाँ तक बात क्लियर हो गई है। तो बताओ भाई इसका आंसर कौन सा दिख रहा है, ये हो रहा है अल्फ़ाबेटिकली देखना है। आगे आ जाओ भाई। अब इसमें देखो ये किस में इन्वेडेड है, एस किस में है, तो भाई इसमें इन्वेडेड है, देखो ऐसे लाइक दिस, ऐसे इन्वेडेड है, समझ में आ रहा है भाई। तो इसलिए इसका आंसर क्या होगा, इसका आंसर सेकंड होगा बस। ठीक है, अब दूसरे प्रश्न की तरफ बढ़ रहे हैं भाई। दूसरा प्रश्न है, ये भी अच्छा प्रश्न है। इस प्रश्न को देखो कैसे करते हैं। यहाँ पे हमें दिख रहा है, क्या दिख रहा है कि भाई कौन किससे डिवाइड होगा, तो 28 इससे डिवाइड होता दिख रहा है, ये बड़ी संख्या है और हमें कितना छोटी संख्या लाना है, तो पहले कहीं ना कहीं इस बड़े वाले को डिवाइड करने की कोशिश करो। डिवीजन में सिर्फ कौन दिख रहा है, यही दिख रहा है। देखो इसको सारे को सॉल्व नहीं कर सकते, यहाँ पे डिवीजन क्यों नहीं लगा सकते कि भाई 15 को डिवाइड करना, डिवाइड करना, फिर उसके बाद कोई बेतुकी बात होगी, ठीक है। 28 से मल्टीप्लाई हो जाएगा तभी ये एक परफेक्ट डिवीजन नहीं होगी। यहाँ डिवीजन से, यहाँ पे भी डिवीजन है, ये भी गलत हो जाएगा, ये भी गलत हो जाएगा, चांस है ज़्यादातर। फिर उसके बाद देखते हैं, सबसे पहले मुझे जो बड़ी संख्या है उन दोनों को डिवाइड करने की कोशिश करो। तो भाई हम क्या करेंगे, 110 है, फिर प्लस है 728 है, फिर 28 से डिवाइड करा, देन उसके बाद है मल्टीप्लाई 15 से, और देन माइनस है 413। देखो ज़्यादातर चांस है आपको सेलेक्ट करना है उन्हीं ऑप्शन को, ठीक है। सारे ऑप्शन चेक करने गए ना तो बिल्कुल भूल जाएंगे। तो देखो अट्ठाईस, 28 को 26 से डिवाइड, 28 को जब डिवाइड करेंगे सात सौ अट्ठाईस, सात सौ अट्ठाईस को 28 से डिवाइड करेंगे तो 26 आएगा, ठीक है। 10 और इनको प्रोडक्ट करो, 26 गुना 15, पंद्रह छक्के नब्बे, पंद्रह छक्के नब्बे, नब्बे, और फिर उसके बाद ये है नौ, पंद्रह तीस, थर्टी नाइन, और भाई ये इतना है, ये है, इसको प्लस कर दिया हमने, इसको प्लस करना है तो ये प्लस आएगा 500, 500 में से 413, तो 87, तो बिल्कुल सही मैच हो रहा है। तो कौन सा ऑप्शन होगा, ज़्यादातर चांस क्या होते हैं, बड़ी संख्या को डिवाइड करेंगे, ठीक है। अगले वाले पास जो भाई पेपर फोल्डिंग है, बहुत आसान क्वेश्चन है। तो भाई ये सेम सेम डायरेक्शन में है इसलिए गलत है, और ये 4 है ये भी गलत है, ये भी गलत है, सिर्फ क्या है ये ठीक है। पेपर फोल्डिंग का क्वेश्चन अगर आप लेक्चर भी नहीं देखते ना तब भी आपको समझ में आ जाता है, ये सबसे आसान है। अब देखो भाई इन दोनों में देखो 2 है, 2 से लेके क्लॉकवाइज 2 4 और 1, ऐसे 2 6 5, 2 6 5। अब देखो एक के नीचे कौन सा होगा, एक के नीचे कौन सा होगा, एक के नीचे होगा 5, एक के नीचे होगा कौन सा 5, यही आंसर है। अगले वाले में आ जाओ भाई। अब देखो <coughs> ये वाला भी क्वेश्चन बहुत बेहतरीन है, बहुत मज़ेदार है, अगर आप करना चाहोगे ना बहुत मज़ेदार वाले क्वेश्चन में से एक है। देखो E X H A L E, XL, XL का मतलब क्या होता है आपको दे रखा है।
E F E I F E B A B B Y. अब देखो इसमें से क्या है, इसमें से अगर सिक्स माइनस कर दो, ये फाइव है, इसमें से माइनस सिक्स करूँ तो वाई आएगा, तो माइनस सिक्स हुआ, इसमें क्या हुआ, माइनस सिक्स हुआ। अब इसमें क्या है, बी आया है, तो अगर मैं प्लस फोर कर रहा हूँ इसमें X Y Z, Y Z और ए बी, ठीक है, फिर माइनस करो, फिर माइनस कर दिया तो कितना है, बी आया, माइनस कर दिया तो बी आ जाएगा, एट में से माइनस सिक्स करो बी आएगा, इसमें प्लस फोर कर दो, इसमें माइनस सिक्स करा और इसमें भी प्लस फोर कर दिया, तो बात क्लियर हो गई। ऐसे ही H I N D E R hinder. अब इसमें देखो भाई एट है, एट में से एक माइनस करा तो बी, यहाँ पे क्या सिक्स माइनस करा तो सिक्स माइनस करा तो क्या आएगा, बी आएगा। देखो बी बी किसमें है, इसमें नहीं है, ये गलत हो गया। अब देखो भाई यहाँ पे प्लस फोर करना है, नाइन है, नाइन में प्लस फोर करोगे तो कितना आ गया, थर्टीन, थर्टीन, थर्टीन का क्या होगा, एम होगा, थर्टीन का क्या होगा, एम, थर्टीन की वैल्यू क्या होगी, एम होगी। तो भाई साहब एम कौन से में नहीं है, इन, इन दोनों में नहीं है, एलिमिनेट करते जा रहा हूँ मैं। अब देखो भाई, अब यहाँ से माइनस सिक्स कर दो, fourteen, fourteen and fourteen, fourteen में से सिक्स कितना हो जाएगा, एट, ये होगा एच, एट होगा, eight four H plus four कर दो, ये फोर है, फोर, ये कितना हो जाएगा, एच हो जाएगा, डबल एच कौन से में है, इसमें नहीं है, तो इसलिए ये कैंसिल आउट है। ओनली ओनली कौन सा आंसर है, यही है, पूरा आंसर करने की ज़रूरत नहीं है। आगे आ जाओ, ये भी बहुत बेहतरीन प्रश्न है। देखो भाई, सभी बल्ब ट्यूब है, सभी बल्ब ट्यूब है भाई, ट्यूब है, ट्यूब के अंदर सारे बल्ब आ गए, सारे बल्ब आ गए ट्यूब के अंदर, ठीक है। और कुछ बल्ब, कुछ बल्ब जो है वो ग्लास है, कुछ बल्ब ग्लास है, जी फॉर ग्लास। अब देखिएगा भैया, पहला जो है ऑप्शन, पहले ऑप्शन में क्या कह रहा है, कुछ बल्ब ट्यूब नहीं है, कुछ बल्ब, कुछ बल्ब ट्यूब नहीं है, ऐसा कुछ, कोई भी बल्ब ट्यूब नहीं है, ऐसा कुछ नहीं है, कुछ बल्ब हो सकते हैं, कोई भी कह रहा है, ये तो गलत हो गया भाई, पहला ऑप्शन तो गलत हो गया। दूसरे वाले में पहला, जहाँ जहाँ पहला है वो गलत है, ये भी गलत है, ये भी गलत है और ये भी गलत है, सीधा आंसर आपके सामने है जहाँ जहाँ पहला है। लेकिन हम इसमें क्या करेंगे, अभी इसमें कुछ चीज़ें क्या है, अनुसरण करता है कि नहीं करता, ये भी बातें हो सकती हैं, तो इस बात को थोड़ा सा हम पूरा पुख्ता करेंगे, ठीक है। क्योंकि अगर ये लाइन थर्ड नहीं देता तो हम डायरेक्ट फोर को आंसर दे सकते थे, लेकिन एक बार इसको भी चेक करेंगे। कुछ ग्लास बल्ब है, कुछ ग्लास, कुछ ग्लास बल्ब है, ये बात सही है, ये बात सही है। अब फोर्थ हम हंड्रेड परसेंट कह सकते हैं कि भाई सही है, ठीक है। आगे बढ़ जाए, अब देखिएगा भाई <coughs> इसमें क्या है, बहुत बेहतरीन था ये, थोड़ा सा मतलब अपने सेट में ये जो क्वेश्चन आया है ये सबसे बेहतरीन क्वेश्चन में से है। अच्छा क्वेश्चन था, मतलब थोड़ा टाइम टेकिंग और माइंड पे जोर देने वाला प्रश्न था ये। देखिएगा भाई, हम्म, इस प्रश्न में सबसे पहले स्टेप फॉर्म बना लो। क्या बना लो? स्टेप फॉर्म, गैपिंग बना लो। ये कितने की गैपिंग है, इसमें एक की गैपिंग है, इसमें कितने की गैपिंग है भाई, तीन की, देन देन कितने की, ग्यारह, फिर तेरह। अभी गैपिंग से कुछ रास्ता नहीं निकल रहा है, हमें दिखाई दे रहा है। तो अब हमारे पास क्या है, एक दूसरा मूल मंत्र ये है, फिर इसकी भी गैपिंग देख लेंगे, इनकी भी गैपिंग देख ही लेंगे, है ना। तो इनकी गैपिंग क्या है, टू है, और फिर देन इसकी गैपिंग क्या है, एट है, प्लस हो रहा है। इनकी गैपिंग कितनी है, फिर टू है, फिर इनकी गैपिंग कितनी है, सोलह है, फिर इनकी गैपिंग कितनी है, दो है, देन इनकी गैपिंग कितनी है। अब देखो यहाँ पे इनको अगर छोड़ा जाए, इनको छोड़ दिया जाए तो ये क्या है, अगर आठ गुणा एक लिखूं तो ऐसे कर सकता हूँ, इसको आठ गुणा क्या लिख सकता हूँ, दो लिख सकता हूँ, और अगले वाले को क्या लिखूँगा, आठ गुणा तीन, आठ गुणा तीन कितना हो जाएगा, चौबीस, चौबीस प्लस कर दूँ इसमें, इकतीस में चौबीस प्लस करेंगे तो पाँच और ये पाँच पचपन हो जाएगा, और पचपन को किस में प्लस कर दो, सत्तानवे में, पचपन को सत्तानवे में प्लस कर देंगे तो एक सौ बावन आएगा, एक सौ बावन इज़ द राइट आंसर. ये बेहतरीन प्रश्न था, ठीक है, इंपॉर्टेंट लगा सकते हैं, बेहतरीन प्रश्न था। अगले वाले पास जो भी ये जो है, ये भी बहुत आसान ही क्वेश्चन है, ये भी बहुत ही आसान क्वेश्चन है। क्या है, नाइन और ये पचास है, तो इसको अगर मैं इससे मल्टीप्लाई करूँ, नाइन गुना पाँच प्लस पाँच कर दूँ तो ये कितना हो जाएगा, पैंतालीस प्लस पाँच कितना हो जाएगा, पचास हो जाएगा। अगले वाले में क्या कह रहा है, ये ध्यान से देखिएगा, क्वेश्चन बहुत बेहतरीन से पढ़िएगा भाई, ठीक है। अब देखो भाई, अब इस वाले में आठ वाले में आठ और इसमें इसका किससे प्रोडक्ट किया जाए, इसका प्रोडक्ट किया जाए पाँच से, चालीस हो जाएगा, और चालीस में दो प्लस करो, लेकिन यहाँ पे क्या हो रहा है, पाँच प्लस हो रहा है, तो पाँच प्लस करेंगे तो कितना हो जाएगा, चालीस प्लस पैंतालीस, ये नहीं मैच हो रहा है, ये भी नहीं मैच हो रहा है, इसलिए आंसर ये नहीं है। अब इसी के तथ्य से मिलेंगे। अब इसको किससे मल्टीप्लाई करूँ, <clears throat> इसको भी पाँच से मल्टीप्लाई कर दो, है ना, या तीन से करो, इसको तीन से कर दो, क्योंकि इसी पैटर्न का मिल ही नहीं रहा है, इस पैटर्न का नहीं मिल रहा है। पाँच से कर दो, ये भी पैटर्न नहीं मिल रहा, सिर्फ और सिर्फ कौन सा पैटर्न मिलेगा। अब देखो सात से मल्टीप्लाई करा और सात से मल्टीप्लाई करा प्लस सात ऐड कर दिया, जिससे मल्टीप्लाई करो उसी को ऐड कर दो। देखो इसके पास पहुंचना है तीन से, इसमें भी तीन से भाई पंद्रह प्लस तीन अट्ठारह हो जाएगा, अट्ठारह हो जाएगा, ये भी नहीं है, मैच नहीं हो रहा क्योंकि सोलह आ रहा है। अब देखो इसको नौ सत्ते तेरह सत्ते इक्यानवे, तेरह सत्ते इक्यानवे प्लस चार अट्ठानवे, ये मैच कर रहा है। अब इस वाले को भी जोड़ लो भाई, पाँच से मल्टीप्लाई कर दो, प्लस पाँच कर दो, पचपन, पचपन प्लस आठ, ये भी नहीं मैच हो रहा है। तो कौन सा मैच हो रहा है, सिर्फ जो इसी पैटर्न पे बन रहा है, कौन से वाले पैटर्न पे, जिसका ये सॉल्यूशन मैंने अभी बताया, इसी पैटर्न पे कौन सा फॉलो कर रहा है, सिर्फ थर्ड फॉलो कर रहा है और कोई नहीं फॉलो कर रहा है। अगले वाले पा जाओ भाई। अगला वाला भी प्रश्न बहुत बेहतरीन है, मज़ेदार है। अगर इस प्रश्न को करेंगे ना तो थोड़ा सा दिमाग लगेगा, ठीक है, थोड़ा सा दिमाग लगेगा। अब देखिएगा भाई इसमें क्या लॉजिक है, यहाँ से लॉजिक शुरू करता हूँ। ए है जो ए, ए और सी है, ए और सी, ए का अपोजिट कौन है, जेड है, और एक्स का, वाई का अपोजिट, सी का अपोजिट एक्स है। तो अब देखो भाई A C, A C what, A C, इसमें दो की गैपिंग भी है, ध्यान देना, A C then Z X ऐसे लिखा, ए सी जेड एक्स, ठीक है। अब ऐसे ही इस वाले में देख लो भाई, इस वाले में डी एफ, डी एफ में दो की गैपिंग है, प्लस दो की गैपिंग पहले देखो, और इसका अपोजिट क्या है, डब्ल्यू, डी फोर, डी का अपोजिट डब्ल्यू है और इसका अपोजिट कितना है, यू है, तो भाई डी एफ ये भी लिख दिया गया। ऐसे के और एम, के के है इलेवन और इसका थर्टीन, तो दो की गैपिंग है, यहाँ तक ठीक है। और इसमें के का अपोजिट क्या है, पी है, और एम का अपोजिट एन है, तो ये भी यही है। अब एच, एच और जे, एच है एट और ये जे है टेन, तो दो की गैपिंग है, यहाँ तक तो बात क्लियर हो रही है। एच का हाई स्कूल, हाई स्कूल का एस, ठीक है, एस, और इसका जंगल क्वीन। अब देखो भाई इसका होना चाहिए H J S Q, but हो क्या रहा है, आर आ रहा है, यहाँ पे आ रहा है, इसलिए ये आंसर है। हमारा आंसर कौन सा होगा, ये वाला है, ना कि ये, ठीक है। ये तो मैच हो रहे हैं, ये सबसे डिफरेंट है, यही क्या है, डिफरेंट है, और, और यही आंसर भी है, ठीक है। बात क्लियर होगी किस पैटर्न पे होगा। आगे आ जाओ भाई, इसमें देखो भाई क्या है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह उन्नीस बीस इक्कीस बाईस तेईस चौबीस पच्चीस, पच्चीस है। पच्चीस का क्या होगा टुकड़े, पाँच पाँच होंगे। पच्चीस का पाँच पाँच लिखने की जरूरत नहीं है। एक दो तीन चार पाँच और पाँच यहाँ पे, और देन पाँच टी से पहले, देन टी से पहले ये भी एल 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 है, एल है, एल है और एल एल यहाँ पे, यहाँ पे, तो एक दो तीन, तीन स्थान पहले एल, एक दो तीन, यहाँ पे भी नहीं एल है, यहाँ पे भी एल नहीं है, यहाँ पे भी एल नहीं है, सिर्फ यहाँ पे है। तो इसलिए बस बाकी सब देखने की ज़रूरत ही नहीं है, बाकी सब देखने की ज़रूरत नहीं है। फोर्थ ही आंसर हो गया। आगे आ जाओ, इसमें देखो ये जो है ये वाला अब नीचे आ गया, बस ऑर्डर चेंज करके, अगर ऐसे ऑर्डर जा रहा है तो ऐसे ऑर्डर हो गया, ठीक है, ऐसे गया, देन इस वाले पर आ गया। अब अगले वाले में क्या जाएगा, ऊपर जाएगा के और बॉक्स और जेड होगा, के बॉक्स जेड, इसमें भी नहीं है, इसमें भी नहीं है, इन दोनों में है, पहले और दूसरे में है। देखिएगा भाई, अब एक और पैटर्न बताऊंगा। ट्रायंगल यहाँ पे था, फिर यहाँ पे आया मिड में, फिर उसके बाद लास्ट में गया, फिर यहाँ पे आया, फिर मिड में जाना चाहिए, तो मिड में किसका है, इसका तो लास्ट स्टार्टिंग में है, तो हट गया, कौन सा आंसर हुआ, ये है। अगले वाले में आ जाओ भाई, देखो भाई R E A S O N, देखो भाई आर फोर क्या है, आर फोर है, आर की वैल्यू कितनी है, आर की वैल्यू एटीन है, और E, E four five, A one, S, S four, R four eighteen है, एस फोर नाइनटीन है, और ये इसका ओ फिफ्टीन और ये फोर्टीन है। अब देखो भाई जो अपोजिट है, जो, जो वोवल है, वोवल ई ए ओ, इनको सेम रखो, इनको सेम रखो और प्लस करना है, इनको सेम रखो प्लस करना है, और बाकी जो ये है इनके अपोजिट से प्लस करना है, जो कॉन्सोनेंट है उनके अपोजिट निकालो। अट्ठारह का अपोजिट कितना होगा, अट्ठारह का अपोजिट कितना होगा, अट्ठारह का अपोजिट नौ होगा, और इसका कितना होगा, आठ होगा, और इसका कितना होगा, चौदह का तेरह होगा। इनको प्लस करेंगे तो क्या हो जाएगा, फिफ्टी वन आएगा। कितना आएगा, फिफ्टी वन। ऐसे ही दूसरे का भी चेक कर सकते हो आप, ए इसमें सेम रहेगा, बाकी ए और ई सेम रहेगा, बाकी सब चेंज कर देना। ऐसे मैं सीधा directly M A R R Y, देखो भाई ये कितना है, वन है, इसको सेम रखो, इसका थर्टीन होता है तो फोर्टीन मतलब इसके अपोजिट से आर है, आर आर फॉर एटीन, एटीन का क्या होगा नाइन, देन नाइन, और वाई का कितना होता है, वाई का अपोजिट करो, वाई होता है वही पच्चीस, पच्चीस का अपोजिट कितना होगा दो, इनको प्लस करो चौदह एक पंद्रह, पंद्रह और पंद्रह और बीस, पंद्रह और बीस, पंद्रह बीस पैंतीस, कौन सा आंसर होगा फोर्थ। आगे बढ़ो, देखो भाई इसमें बताने की जरूरत नहीं है, विकास वृद्धि प्रगति एक जैसे हैं, अवरोध अलग है। आ जाओ भाई अगले वाले में, इन दोनों का पैंसठ है, सोलह है और इक्यानवे, पैंसठ और सोलह, पैंसठ और इक्यानवे, ये कितना हो जाएगा छः हो जाएगा, और सात सोलह और नौ, नौ सोलह चार बीस पच्चीस छप्पन, इसका रूट कर दो, इसका रूट करेंगे तो क्या होगा सोलह आएगा। तो ऐसे पचासी, पचासी प्लस फिफ्टी नाइन का रूट कर दिया जाएगा तो कितना हो जाएगा एक सौ उनहत्तर, और एक सौ उनहत्तर का कितना होगा तेरह। बात समझ में आ गई। अगले वाले में आ जाओ भाई, अगले वाले में क्या करा है, टेनिस, कितने टेनिस खिलाड़ी, अब सबसे पहले ये सिंबल्स दे रखे हैं, टेनिस कौन सा है सर्कल वाला है, टेनिस खिलाड़ी, धनी कौन से हैं ऐसे वाले आयत के, और तैराक जो लंबे में आयत बना हुआ है, ठीक है। अब देखो भाई कितने टेनिस, कितने टेनिस खिलाड़ी हैं, टेनिस खिलाड़ी के लिए सर्कल देख लो भाई, सर्कल में पाँच है, छः है, नौ है, पाँच है, फिर उसके बाद ये है इतने, ये हमें टेनिस सर्कल के अंदर है, या तो तैराक है या धनी है, दोनों नहीं है। सबसे पहले देखो भाई जो दोनों में आता है मतलब तीनों में आता है, तो इसको इलेवन को हटा दो, इलेवन को हटा दो। सबसे पहले देखो भाई टेनिस और तैराक में, टेनिस और तैराक, टेनिस और तैराक, टी टी को रख लेता हूँ, टेनिस, टेनिस, टेनिस कौन सा वाला है ये, या रिच ले लो, टेनिस और रिच को ले लो पहले, टेनिस और रिच, टेनिस और रिच, एक ये, ये है नाइन, ओनली नाइन और फाइव है, नाइन और प्लस फाइव है, तो ये कितना हो जाएगा नाइन और प्लस फाइव कितना हो जाएगा नौ एक चौदह, चौदह होगा, ये चौदह होगा। अब टेनिस और किसको ले लो, इलेवन क्यों नहीं कर रहे हैं क्योंकि दोनों नहीं है, ये मना करा है ना दोनों नहीं है, तो ये तीनों में है। अब देखो भाई धनी, धनी कौन सा होगा, धनी का हो गया, और तैराक वाले का टेनिस प्लस स्विमर, स्विमर डाल दो, तैराक मतलब स्विमर होता है, स्विमर। इनको देखो भाई।
इनको देखा जाएगा तो स्विमर को, स्विमर जो है कौन कौन से हैं, एक ये है और एक ये है। छः प्लस सोलह, छः प्लस दस सोलह हो गया, चौदह प्लस सोलह, चौदह प्लस सोलह कितना हो जाएगा, थर्टी। थर्टी कौन सा क्या आंसर है, ये रहा थर्टी आंसर। आगे बढ़ो भाई, देखो भाई ये क्या कह रहा है, तार्किक और सार्थक रूप कौन सा है, इसके नंबरिंग कौन सा है। सबसे पहले रंगाई है, कलर वो वॉश है, वॉल है, फिर उसके बाद क्या है, सजावट है, ठीक है, न्यू है। सबसे पहले हम क्या करते हैं, छत है फिर फर्श है। सबसे पहले न्यू भरेंगे तो फोर किसमें किसमें है, इसमें नहीं, ये गलत हो गया। अब देखो भाई ये हो गया। अब इसके बाद हम क्या करेंगे, इसके बाद हम बनाएंगे दीवार। न्यू के बाद दीवार बनती है, दो जिसमें नहीं है, चार के बाद दो, ये भी हट गया, दो भी हटाओ। अब इसके बाद दीवार के बाद हम क्या बनाएंगे, सबसे पहले छत बनाएंगे, फिर फर्श बनाते हैं, फिर छत, छत, ये पांच यहाँ पे नहीं है इसलिए गलत है, तो कौन सा है, ओनली ये, ठीक है, बात समझ में आ गई। अब इस पे आ जाओ, ये भाई बहुत बेहतरीन है, वो हर शिफ्ट में ये दर्पण प्रतिबिंब आया था। लेफ्ट, लेफ्ट और राइट आपस में चेंज होते हैं, लेफ्ट एंड राइट आपस में यही चेंज होते हैं और कुछ नहीं चेंज। देखो भाई एफ लेफ्ट राइट में ये हट जाओ भाई, एन है, एन है, बिल्कुल चेंज है, एन चेंज हो रहा है, एन ऐसे चेंज होगा, ओ होगा, आई होगा, देन टी होगा, ए होगा, आर होगा, ए होगा, डी होगा, ई होगा और एफ होगा। देखो कौन सा ऑप्शन है, ओनली पहला option, this is the answer. ये भी गलत हो गया, फोर्थ वाला भी। आगे आ जाओ भाई। <coughs> अगला वाला प्रश्न है मेरे दोस्त मेरे भाई, ये बहुत बेहतरीन है और वर्ड प्रॉब्लम में से एक बहुत बेहतरीन प्रश्न में से एक है। ये जो वर्ड प्रॉब्लम की बहुत प्रश-, बेहतरीन प्रश्नों में से एक है। राधिका, सॉरी रमा राधिका की पुत्री है। रमा जो है राधिका की पुत्री है। सबसे पहले राधिका, राधिका जी हैं और राधिका की पुत्री कौन है, रमा। तो पुत्री है तो भैया माइनस का साइन लगा दो यहाँ पे सर पे। और भाई राधिका के, राधिका जो रेखा की इकलौती बहू है, तो रेखा की इकलौती बहू, ये बहू है मतलब, तो इसको भी नेगेटिव बनाओ, इसका बेटा होगा, बेटा, बेटा कहीं गायब हुआ है, ठीक है, वो रेखा है, रेखा, रेखा जी है, रेखा की बहू है, ठीक है, मोहन ऋषि, मोहन जो है ऋषि का पति, ऋषि का पिता और रेखा का पति है। रेखा का पति कौन बनेगा? रेखा, ये नेगेटिव, मतलब नेगेटिव क्यों? क्योंकि लेडी है, ऐसा जरूरी नहीं है, मैं समझाने के लिए सिंबल्स हैं, ठीक है। मोहन, मोहन, मोहन जी हैं, मोहन हटाओ भाई, मोहन पॉजिटिव है। किसके पिता है? ऋषि के पिता है। ऋषि के इकलौती बहू तो उसका इकलौता बेटा भी होगा। अब देखो भाई, अब क्या कह रहा है, ऋषि और रमा का क्या संबंध है भाई? पिता का संबंध है, पिता तो है इसका, ये बेटी है ऋषि की और ये पिता इसका, तो कौन सा ऑप्शन होगा? सेकेंड, थर्ड। आ जाओ भाई, इसमें देखिएगा भाई एक दूसरे से सेट है और आपको यही जानकारी देनी है कि भाई कैसे सेट है, क्या रीजन है। इसमें देखिएगा, इसमें जिस हिसाब से देखो भाई सिक्स, सिक्स है इंटू नाइन कर दो, डिवाइड बाय थ्री करो, कितना आएगा? एटीन आ जाएगा। कैसे आएगा? देखो थ्री एटीन। अब ऐसे टेन वाले में आंसर बता रहा हूँ सीधा, इसके मल्टीप्लाई करेंगे, थ्री से डिवाइड कर दो, पंद्रह पचास, पचास मैच हो रहा है, ये हो गया आंसर। लेकिन अगर मैं आपको इसको भी बता देता हूँ, इसको भी बारह और अठारह डिवाइड बाय थ्री करो तो ये कितना हो जाएगा? सिक्स, बारह छंग बहत्तर, ये मैच हो रहा है, बहत्तर आ रहा है, नहीं आ रहा है, इसलिए गलत है। ऐसे इसमें भी करोगे आठ और बारह डिवाइड बाय तीन तो कितना हो जाएगा? चार, आठ चौक बत्तीस, बत्तीस आया नहीं आ रहा है, आठ चौक बत्तीस, बत्तीस नहीं आ रहा है। नौ गुना तेरह, नौ गुना तेरह, तीन से डिवाइड करा, नौ तीन उनतालीस, तेरह तीन उनतालीस, तेरह तीन उनतालीस, ये भी नहीं आ रहा। बात समझ में आ गई? अगले वाले पास जाओ भाई, बहुत आसान है। प्रिज्म है जो किससे बनता है? कांच से बनता है। प्रिज्म किससे बनता है? कांच से बनता है। और रस्सी किससे बनेगी? जूट से बनेगी, बस जूट है, ठीक है, खत्म। Thank you very much भाई। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए और अपने दोस्तों के साथ में ज़रूर शेयर कीजिए। I hope आपको समझ में आएगा।